स्वागत है आप सभी का Learn and Fun 11 12th के चैनल पे। तो कुछ दिन से हम लोग केमिस्ट्री की यहाँ पे बच्चों रिवीजन कर रहे हैं और आज हम लोग ऑर्गेनिक के रिवीजन के जो तीन लेक्चर्स आने हैं उसमें से सेकंड लेक्चर की बात करेंगे, जिसमें हम लोग बात करेंगे वर्ड प्रॉब्लम की। ऑर्गेनिक में हम लोगों ने बात की है कि हम लोग इसको रिवाइज करने वाले हैं तीन लेक्चर में। एक है जिसमें हम लोगों ने कन्वर्जन कर ली जो कि लास्ट लेक्चर आया था, और एक आज का लेक्चर है जिसमें हम लोग करने वाले हैं वर्ड प्रॉब्लम्स, और जो थर्ड लेक्चर आएगा वहाँ पे हम लोग केमिकल टेस्ट और कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन और कुछ complete the reaction based question, लेकिन मेन फोकस हमारा कंसेप्चुअल रहेगा और केमिकल टेस्ट के ऊपर रहेगा। तो चलो बच्चों बात करते हैं आज हम लोग रिवीजन पार्ट टू की, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं वर्ड प्रॉब्लम्स की। अब वर्ड प्रॉब्लम्स का मतलब क्या होता है, इसमें हम लोग बात करते हैं कि आइडेंटिफाई करो ए कौन है, बी कौन है, सी कौन है, ऐसे करके कुछ स्टेटमेंट्स दे रखी होती हैं। तो इन क्वेश्चंस को कैसे करना है, इन क्वेश्चंस, ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम में कैसे आ रखे हैं, और अभी फ़िलहाल देखो काम बहुत ईजी हो जाता है, बताता हूँ क्यों। लास्ट ईयर या उससे पहले वाले साल में हमारे पास ऑर्गेनिक के चारों के चारों चैप्टर आया करते थे, लेकिन इस साल हमारे ऑर्गेनिक के दो चैप्टर आ रहे हैं। तो वर्ड प्रॉब्लम भी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आती है, क्योंकि पहले क्या होता था, ऐसी ऐसी वर्ड प्रॉब्लम्स बनती थी तो चारों चैप्टर्स को आपस में कनेक्ट कर दिया करती थी और उस केस में चारों चैप्टर की रिएक्शंस इन्वॉल्व हो जाया करते थे। लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पे दो चैप्टर हैं तो उसके हिसाब से हमारे पास सिर्फ दो चैप्टर बेस्ड रिएक्शंस आएंगी, जो कि ज़्यादा मुश्किल नहीं होती हैं, आप कह सकते हो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होती हैं। चलिए, तो हमारे पास यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन आ रहा है वो ये, लेकिन ध्यान दें जब भी हम कोई क्वेश्चन पहला कर रहे हैं या कोई भी क्वेश्चन कर रहे हैं, सबसे पहले आप ये देखें कि क्या क्या चीज़ें हमें गिवन है, उनको अंडरलाइन कर लें जो जो इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है बच्चों कि उस गिवन चीज़ों से हम लोग अपने सबसे पहले कंपाउंड तक कैसे पहुंचे। अब कभी कभार बच्चों गलत फहमी ये होती है कि सबसे पहला कंपाउंड यानी कि ए हमें सबसे पहले मिलेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आपको सबसे, अगर मान लो क्वेश्चन बोला गया find A B C D, तो हो सकता है कि सबसे पहले आपको डी मिले और फिर आपको उल्टा जाना हो। हो सकता है सबसे पहले आपको ए मिले और फिर सी जाना हो। हो सकता है आपको पहले सी या बी मिल जाए और फिर आपको ए और डी मिले। तो जो पहले कंपाउंड मिल जाए उसको पकड़ लें और उसके हिसाब से काम करना शुरू कर दें। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है कि एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है ए, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C eight H eight O. अब इस फॉर्मूले से ये कुछ भी हो सकता है, हमें अभी फिलहाल कोई अंदाजा नहीं है। Forms an orange red precipitate with two four D N P reagent, यानी टू फोर डाई नाइट्रोफिनॉल के जो हाइड्राजीन डेरिवेटिव हैं उनके साथ ही येलो पीपीटी बना रहा है। आप जिनको नहीं पता उनको बता दूं, अगर कोई compound two four D N P test देता है तो वो एरोमेटिक होता है।
अगर कोई कंपाउंड 2,4-DNP टेस्ट देता है तो वो एरोमेटिक होता है। तो हमें सबसे पहली बात जो पता लग गई है वो ये है कि ये एरोमेटिक है, मतलब इसमें बेंजीन रिंग है। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, आपको एग्जाम में नहीं लिखना है। हमें सबसे पहली चीज पता चल गई है कि जो कंपाउंड है वो एरोमेटिक है। अच्छा, and gives yellow precipitate on heating with iodine in the presence of NaOH। इसका मतलब है ये हमें आयोडोफॉर्म टेस्ट भी दे रहा है, इसका मतलब इसके पास अल्फा मिथाइल भी है, क्योंकि ये आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है तो इसके पास अल्फा मिथाइल भी है। एंड ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये टॉलेंस को रिड्यूस और फेलिंग्स को रिड्यूस नहीं कर सकता, इसका मतलब है ये एल्डिहाइड तो नहीं है, ये एल्डिहाइड तो नहीं है, लेकिन ये एरोमेटिक बेंजीन है और ये टू फोर डी एन पी दे रहा है, यानी कार्बोनाइल तो है। इसका मतलब ये पक्का हो जाता है कि ये कीटोन है। अब आप ये देखो, इसे कीटोन भी होना है, इसके पास अल्फा मिथाइल भी होना चाहिए और इसे एरोमेटिक भी होना है। तो उस हिसाब से, अच्छा आगे ये भी लिखा हुआ है कि does not decolourise bromine water, इसका मतलब इसके अंदर कोई भी एल्कीन नहीं है चेन के अंदर, रिंग के अंदर हो सकती है, चेन के अंदर एल्कीन नहीं है। तो इतना हिस्सा मेरे हिसाब से बहुत है ये पता लगाने के लिए कि ये कंपाउंड कौन है जिसका फॉर्मूला है सी एट एच एट ओ। तो जो कंपाउंड ए है जिसका फॉर्मूला सी एट एच एट ओ हमें लेना है बच्चों। अब आप दिमाग लगाओ, पहली बात तो इसे एरोमेटिक होना है, दूसरी बात है इसमें कीटोन होना चाहिए और इसके पास अल्फा मिथाइल भी होना चाहिए। तो इसके अलावा तो ये कोई और कंपाउंड हो ही नहीं सकता, यानी हमारा कंपाउंड ए ये है। अब इसके बाद बोला हुआ है कि एक अलग-अलग रिएक्शन तो दे रहा है on drastic oxidation with chromic acid या सी आर ओ थ्री या C R O two, C L two, कोई भी फॉर्म ऑफ क्रोमिक एसिड डाला तो इट गिव्स कार्बोक्सिलिक एसिड, यानी ऑक्सीडेशन पे कार्बोक्सिलिक एसिड दे रहा है जिसका फॉर्मूला है C seven H six O two. ठीक है, identify the compound A and B, आपको ए और बी बताना है, बहुत सिंपल है। ए तो ये हो गया। अब अगर मैं इसकी एसिडिक ऑक्सीडेशन कर देता हूं तो ये हमारा ए कंपाउंड है, इसकी ऑक्सीडेशन से आपको क्या मिलेगा बच्चों, सी ओ ओ एच, ये हमारा बी कार्बोक्सिलिक एसिड यानी कि बेंजोइक एसिड बच्चों ये हो जाता है। और आपको साथ साथ ये भी बोला हुआ है कि बाकी रिएक्शंस भी आपको जो लग रही हैं वो दिखानी है। तो बाकी रिएक्शन कौन कौन से लग रही थी, सबसे पहली बात हमारा जो कंपाउंड ए है ये कौन सा टेस्ट भी दे रहा है, two four D N P test, जिसमें हमारे पास नाइट्रोजन के साथ दो हाइड्रोजन, फिर नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन होता है बच्चों, फिर बेंजीन और इसके टू पे और फोर पे एन ओ टू, इसको two four D N P कहते हैं ना हम लोग। यहाँ से क्या चला जाता है याद करेंगे ओ, और यहाँ से क्या जाता है एच टू, किसका लॉस हो जाता है एच टू ओ का, और यहाँ पे डबल बॉन्ड बना लेता है ना, ये तो याद होना चाहिए भाई। और यहाँ पे अगर डबल बॉन्ड बना लेगा, सॉरी अगर ये यहाँ पे डबल बॉन्ड बना लेता है तो ये हमारे पास ऑरेंज डाई बन जाती है। एन ओ टू आ गया और यहाँ पे भी एन ओ टू आ गया। इसके बाद कह रहे हैं कि ये कंपाउंड हम, मैं तो शॉर्ट में कर रहा हूँ, ये कंपाउंड हमें क्या भी दे रहा है, आइडोफॉर्म टेस्ट भी दे रहा है। तो अगर यही कंपाउंड आइडोफॉर्म टेस्ट भी देगा तो आइडोफॉर्म टेस्ट में क्या होता है भाई, हम इसके अंदर डाल देते हैं N A O H in the presence of I two, या कभी कभार हम इसके अंदर एन ए ओ आई भी डाल देते हैं, बात एक ही है। तो आपको याद होगा सी एच आई थ्री का हमें येलो क्या मिल जाता है, प्रेसिपिटेट, क्योंकि इसके पास अल्फा क्या है, मिथाइल है। तो इस तरीके से ये हमारा कंपाउंड ए हो गया, ये हमारा कंपाउंड ए हो गया, ऐसे मैं मार्क कर रहा हूँ बस, और ये हमारा कंपाउंड बी हो गया। बाकी तो हमने क्या ही लिखी है, बस रिएक्शंस ही लिखी हैं, समझ गए। तो इस प्रकार से एक क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए अगला सवाल, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको गिवन है which is C nine H ten O. अभी फिलहाल ये कुछ भी हो सकता है। फॉर्म्स अगेन ये two four D N P test दे रहा है। अगर ये two four D N P test दे रहा है तो सबसे पहली बात ये एरोमेटिक है जिसके पास कार्बोनाइल है, क्योंकि two four D N P test aromatic carbonyl देते हैं। अच्छा, ये टॉलेंस को रिड्यूस कर रहा है, इसका मतलब है इसके पास एल्डिहाइड भी है क्योंकि ये टॉलेंस को रिड्यूस कर रहा है। और तीसरी बात, ये अंडरगो कैनिजारो रिएक्शन, इसका मतलब इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। बेटा अगर ये कैनिजारो रिएक्शन दे रहा है तो इसके पास क्या नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, क्योंकि कैनिजारो वो देते हैं जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होते, और जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन होते हैं वो एल्डोल कंडेंसेशन देते हैं बच्चों। इसके बाद अगर हम इसकी ऑक्सीडेशन कर दें तो ये one two benzene dicarboxylic acid देता है। तो आइडेंटिफाई द कंपाउंड। अब इसका मतलब क्या है, देखो सबसे पहले बात तो आपको एरोमेटिक होना होगा और आपके पास एक ऐसा एल्डिहाइड होना होगा जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, यानी कि बेंजल्डिहाइड।
लेकिन ऐसा करने पे अभी भी हमारे पास छः और एक सात ही कार्बन इस्तेमाल हुए हैं, दो कार्बन और बचे हैं जो कि बच्चों यहाँ पे C H two C H three के फॉर्म में लगे होंगे, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है। क्योंकि देखो ये ड्रास्टिक ऑक्सीडेशन पे क्या दे रहा है, one two benzene dicarboxylic acid, यानी जब हम इसके अंदर ऑक्सीडेशन कराते हैं तो इसके अंदर फर्स्ट पे तो कार्बोक्सिलिक बनेगा ही एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से, लेकिन एल्काइल से भी यानी इथाइल से भी क्या बन जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। और हमें नंबर ऑफ कार्बन भी तो पूरे करने हैं। अब आप सोच रहे होगे सर एक कार्बन यहाँ लगा दो, एक यहाँ लगा दो, तो उससे तो भाई फिर वन टू थ्री डाई कार्बोक्सिलिक बनना चाहिए, लेकिन यहाँ सिर्फ वन टू पे डाई कार्बोक्सिलिक बन रहा है। तो इसकी रिएक्शंस हमें यहाँ पर लिखने को बोला तो नहीं है, यानी है हमारा कंपाउंड हो गया, वैसे रिएक्शन बोला नहीं है, नाम हो गया इसका टू इथाइल बेंजल्डिहाइड। लेकिन फिर भी अगर हम इसकी ऑक्सीडेशन वाली रिएक्शन आपको दिखा दें, हमने इसके अंदर ड्रास्टिक या विगरस ऑक्सीडेशन करा दी, K M N O four, K two C R two, C R O, C R O two, C L two वगैरह डाल के, लेकिन कराने के बाद यहाँ पे तो हमें कार्बोक्सिलिक मिलेगा ही सी ओ ओ एच, लेकिन यहाँ पे भी हमें सी ओ एच यानी benzene one two di carboxylic acid मिल जाएगा। तो this is our compound A. हमेशा नाम भी लिख के आए और स्ट्रक्चर तो बना के आए। नाम क्या हो जाएगा इसका, टू इथाइल बेंजल्डिहाइड। ठीक है जी। अब यहाँ पे सारे रिएक्शन लिखने को नहीं बोला है तो नहीं लिखनी है ना, मार्क्स पे भी वैसे डिपेंड करता है। अगर ये क्वेश्चन मान लो तीन नंबर का है तो ऑटोमेटिकली लिखनी ही है बच्चों, दो नंबर का है तो एक नंबर का नाम हो जाएगा, एक नंबर का आपका कि भैया आप वहाँ तक कैसे पहुँचे उसका स्ट्रक्चर आ जाएगा, वो सब आ जाएगा। चलिए ये पेज हमारा इस्तेमाल नहीं हुआ। अच्छा, अगर इसी में ही आपको two four D N P test देना हो दे दोगे ना, उसी को two four D N P reduce करेगा। टू फोर डी एन पी तो दिया था मैंने आपको, लेकिन अगर मैं टॉलेंस और कैनिजारो आपके लिए कर दूं, इससे रिएक्शन भी याद हो जाएंगी। तो टॉलेंस की अगर बात करें, ये हमारे पास सी एच ओ है और ये हमारे पास सी टू एच फाइव है। इस कंपाउंड को मैं ऐसे लिख रहा हूँ, बात एक ही है। अब अगर मैं इसके अंदर टॉलेंस रिएजेंट यानी कि ए जी प्लस डालता हूँ in the presence of O H minus, तो ये इसकी ऑक्सीडेशन कर देगा, इसको बना देगा ये आयन और खुद बाहर सिल्वर को निकाल देगा, सिल्वर मिरर टेस्ट। वहीं पे अगर हम इसकी two four D N P reaction कराते हैं, यहाँ पे सी टू एच फाइव लगाते हैं और यहाँ पे एक एच और डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे टू फोर डी एन पी और यहाँ पे एन ओ टू और यहाँ पे एन ओ टू, अभी बताया था यहाँ से एच टू और यहाँ से ओ, ये जुड़ जाएंगे, है ना। और ऐसे अगर इसके अंदर कैनिजारो करा देंगे तो कैनिजारो तो बहुत आसान है भाई। कैनिजारो में क्या होता है भाई, एक ऑक्सीडाइज हो जाता है, इसके दो मॉलिक्यूल लेते हैं, एन ए ओ एच या के ओ एच डालते हैं, एक ऑक्सीडाइज होके सोडियम सॉल्ट बना देता है। रिएक्शन याद होनी चाहिए भाई, वरना तो ये सब कोई दूसरी भाषा ही लगेंगी आपको। और एक क्या बना देता है, अल्कोहल रिडक्शन करके, और यहाँ पे हमारा C two H five O H लग जाता है ना। इसको इधर बना दूं क्या, कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ।
और साथ में बन जाएगा यहाँ पे कौन, अल्कोहल, और ये रहेगा सीधा ऐसे ही सी टू एच फाइव, तो उसका तो कुछ भी नहीं होगा। तो ये तीन रिएक्शन यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाएंगे। डन है। चलिए अगला सवाल आता है बच्चों, काफ़ी अच्छा सवाल है। कह रहे हैं एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है ए जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C eight H sixteen O two. अब ये कौन है पता नहीं, ये ऐसा लग रहा है कि ये एस्टर हो सकता है बिकॉज दो ऑक्सीजन है, लेकिन होने को तो ये कार्बोक्सिलिक भी हो सकता है, होने को तो ये दो एल्डिहाइड की चेन, कुछ भी हो सकता है। वो देखते हैं। Was hydrolyzed with dilute sulfuric acid to give carboxylic acid and क्या बच्चों, अल्कोहल। कह रहे हैं अब हमने जब इसको हाइड्रोलाइज किया, इसके अंदर पानी डाला, तो हमें एक तो मिला कार्बोक्सिलिक एसिड और एक मिला अल्कोहल। ये तो पक्का हो गया, इसका मतलब ये एस्टर है। ये तो पक्का हो गया कि ए जो है वो एस्टर है, क्योंकि एस्टर ही हाइड्रोलाइज होने पे अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक देते हैं। लेकिन कह रहे हैं जब हमने सी को ऑक्सीडाइज किया क्रोमिक एसिड डाल के, तो वापस से बी मिल गया, और सी की डिहाइड्रेशन की तो ब्यूट वन इन मिल गया। इसका मतलब है सी के अंदर जो नंबर ऑफ कार्बन्स हैं वो चार हैं और टोटल एस्टर के अंदर नंबर ऑफ कार्बन्स आठ हैं। तो समझ जाओ अगर चार का अल्कोहल है तो चार का ही फिर कार्बोक्सिलिक भी होगा। इसका मतलब हमारा जो एस्टर होगा वो होगा C H three C H two C H two C double bond O O C H two C H two C H two C H three. इसको शॉर्ट में भी लिख सकते हैं, लेकिन अभी मैं आपको जान के ऐसे दिखा रहा हूँ ताकि हम रिएक्शन भी समझ सकें। अब अगर हम इसके अंदर इसके अंदर हाइड्रोलिसिस करा देंगे तो यहाँ से हमें मिल जाए, ऐसा आपको एग्जाम में दिखाना नहीं है बच्चों, लेकिन यहाँ से हमें मिल जाएगा कौन, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो C H three C H two C H two C O O H, और यहाँ से हमें मिल जाएगा कौन बच्चों, आप समझ सकते हैं अल्कोहल, यानी कि C H three C H two C H two C H two O H. अब ये जो कंपाउंड है ये तो हमारा कंपाउंड कौन सा हो गया, ए, ये हमारा कंपाउंड हो गया ए। ए की हाइड्रोलाइज कर, हाइड्रोलाइज करने पे बी नाम का कार्बोक्सिलिक बन रहा है, यानी ये हमारे लिए बी हो गया, और सी नाम का अल्कोहल बन रहा है, ये हमारे लिए सी हो गया। तो हमने ए बी सी तो आइडेंटिफाई कर लिए, लेकिन बोला गया रिएक्शंस भी आपको लिखनी है। तो पहले रिएक्शन लिख दी, फिर कह रहे हैं सी की अगर हम ऑक्सीडेशन कर दें, अगर हम सी की यानी कि C H three C H two C H two C H two O H, इसकी अगर हम लोग ऑक्सीडेशन कर देते हैं तो कह रहे हैं आपको वापस से क्या मिल जाएगा, बी, और मिलना भी चाहिए क्योंकि चार कार्बन की अगर आप ऑक्सीडेशन करते हो तो आपको क्या मिलता है, चार कार्बन का कार्बोक्सिलिक। चार कार्बन के अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करी और आपने कहा किसकी ऑक्सीडेशन करी, सी की, तो आपको वापस से क्या मिल गया, बी। और फिर ये कह रहे हैं कि अगर आप सी की डिहाइड्रेशन करते हो, अगर आप सी कंपाउंड की डिहाइड्रेशन करते हो, डिहाइड्रेशन करने के लिए क्या डालते हैं, एच टू एस ओ फोर। तो याद करेंगे यहाँ से ओ एच जाता है और यहाँ से एच, है ना, ओ एच जाएगा और उसके साथ वाले कार्बन से एच जाएगा, बीटा एलिमिनेशन। तो C H three C H two C H double bond C H two, जो कि हमारे लिए कौन है बच्चों, ब्यूट वन इन, और यही उन्होंने कहा था कि फॉर्म होगा। तो हमने ए बी सी भी पहचान लिया। यार यहाँ ये काम स्टेटमेंट के साथ करना होता है कि भैया as our compound on hydrolysis giving carboxylic acid and alcohol, so compound A must be an ester and it contains 8 carbon, whereas uh, dehydration of C is giving but 1 ene, which represent that uh, compound C contains 4 carbon. Compound C is alcohol of 4 carbon, which is butanol. So compound B must be uh, of uh, 4 carbon with carboxylic acid. ऐसे ऐसे करके अंग्रेजी बना के टू मच इंग्लिश आपको बना देना है। डन है, चलिए ठीक है। अगला सवाल अगेन, ये अभी तक हमने जो चार सवाल किए हैं एनसीईआरटी के सवाल ही हैं, और इसके आगे भी एक एनसीईआरटी का आएगा, उसके बाद हमारा आगे का सवाल है वो एनसीईआरटी के नहीं। चलिए अब ये जो क्वेश्चन हमारे पास है, इस क्वेश्चन में क्या है बच्चों कि हमारे पास इस क्वेश्चन को जो है इसमें 11th का भी एक कंसेप्ट लागू होगा, 12th के तो सारे लागू होंगे ही होंगे। अब आप देखो अभी तक हर एक क्वेश्चन के अंदर क्या था, हमें इनिशियल हमें initial form of formula given था कि वो उसका फॉर्मूला क्या है, सी फोर एच टेन है, सी फोर एच एट और जो भी है, हमें इनिशियल फार्मूला गिवन था। लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर हमें इनिशियल फार्मूला गिवन नहीं है, हमें यहाँ पे परसेंटेज कॉम्पोजिशन गिवन है। आप देख सकते हैं परसेंटेज कॉम्पोजिशन से मेरा कहने का मतलब है कि उस कंपाउंड में कार्बन इतना परसेंट है और हाइड्रोजन इतना परसेंट है और बाकी बचा हुआ जो है वो हमारे पास ऑक्सीजन है। अब आपको बताना है molecular mass of the compound क्या है, और वो तो 86 दे रखा है, 86 म्यू होगा, वो टॉलेंस को रिड्यूस नहीं कर रहा है and forms an additional compound with sodium, वो सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ एडिशनल कंपाउंड बना रहा है, पॉजिटिव आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, और ऑक्सीडेशन पे वो हमें इथेनोइक एसिड और प्रोपेनोइक एसिड दे रहा है। देखो यार, ये सब कुछ पढ़ने के बाद अंदाज़ा तो हो ही जाता है कि ये कौन है। ऊपर का डेटा बगैर यूज़ करे भी हम काम कर सकते हैं, लेकिन अगर उन्होंने ऊपर का डेटा दे रखा है तो हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला पहले निकालना पड़ेगा। ऑल दो मेरे यकीन माने ऊपर के डेटा के अगर एमसीक्यू क्वेश्चन आए तो ऊपर के डेटा के बगैर भी इसे सॉल्व कर सकते हैं। कैसे मैं बताऊंगा अभी आपको, ऊपर के डेटा के बगैर आप इसे सॉल्व कर सकते हो, लेकिन अगर हम सीबीएसई की बात करें तो ऊपर के डेटा का इस्तेमाल करके ही सॉल्व करना होगा। तो यहाँ पे 11th क्लास का एक कंसेप्ट लगता है which is called empirical formula. तो आप कैसे पहुँचे इस कंपाउंड तक बच्चों, ध्यान से देखेंगे कि <coughs> अब हमें, मैंने आपको बताया कि दो तरीके से हम लोग बात कर सकते हैं। पहला तरीका है कि हम यहाँ पे सब्जेक्टिव वाइज बात करें तो एम्पेरिकल फॉर्मूला का कंसेप्ट यहाँ पे हम लोग लगाएं। तो जैसे कि परसेंटेज ऑफ कार्बन अगर हम यहाँ पे बात करें तो कार्बन का परसेंटेज हमारे पास 69.77% है। याद करेंगे परसेंटेज को हम ग्राम मान लेते हैं तो 69.77 ग्राम आ जाएगा। ऐसे ही बच्चों परसेंटेज ऑफ हाई कौन बचा, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के परसेंटेज वाइज बात करें तो हमारे पास आ जाएगा 11.63%, जिसको ग्राम में लिख दे तो 11.63 ग्राम आ गया। और बचा हुआ हो जाएगा हमारे पास ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन जो है वो कितना हो जाएगा, तो 100 में से हम इनको माइनस कर देंगे, यानी कि 100 में से माइनस हो जाएगा 69.77 प्लस 11.63, जिसको मैं कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेता हूं ताकि काम जल्दी हो जाए। ऑब्वियसली बात है आप लोग ना करें, आपको तो पेपर में भी सॉल्व करना है। तो 100 में से 69.77 और फिर माइनस हुआ इसमें से बच्चों 11 सॉरी 11.63, तो 18.6 आ गया। 18.6% which is equal to 18.6 ग्राम। तो यहां से हमारे पास इनका क्या आ गया है, मास आ गया है। अब याद करेंगे हमें क्या करना है, हमें इनके 11th क्लास अगर याद हो तो सिंपलेस्ट होल रेशियो में मोल्स निकालने हैं। तो मोल्स ऑफ कार्बन अगर हम निकालें तो मास कितना है 69.77 डिवाइडेड बाय बच्चों 12, क्योंकि कार्बन का मास 12 होता है, तो 5.81 आ गया, 5.81 मोल्स। ऐसे ही मोल्स ऑफ हाइड्रोजन निकालेंगे तो वो तो 11.63 ही आ जाएंगे, है ना। और ऐसे ही अगर हम मोल्स ऑफ ऑक्सीजन निकालेंगे तो 18.6 को हम लोग डिवाइड कर देंगे बच्चों, ऑक्सीजन का मास कितना होता है 16, 16 से कर देंगे तो 1.16 मोल्स हमारे पास आ जाएगा। अब अगर आपको याद हो तो सिंपलेस्ट होल में निकालने के लिए इनको इनके छोटे नंबर से ही डिवाइड कर दिया करते थे। तो कार्बन को 5.81 को 1.68 से करेंगे तो कार्बन के मोल्स हमारे पास 5 आ जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही बच्चों हाइड्रोजन के लिए बात करेंगे, 11.63 को 1.11 से करेंगे तो 10 मोल्स आ जाएंगे और ऑक्सीजन के तो 1 आ ही गए। शॉर्ट में कर रहा हूं तो कार्बन के मोल्स आ गए 5, हाइड्रोजन के आ गए 10 और ऑक्सीजन के आ गए हमारे पास कितने, 1। अब इस हिसाब से अगर बात करें तो ये हमारे पास कौन सा फॉर्मूला आता है, एम्पेरिकल फॉर्मूला। तो यहां से अगर हम लोग बात करें एम्पेरिकल फॉर्मूला की, तो एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या आ गया, कार्बन के नीचे 5, हाइड्रोजन के नीचे 10, कार्बन के नीचे 5, हाइड्रोजन के नीचे 10 और ऑक्सीजन के नीचे 1, जो कि हम लिखते नहीं है। ये फॉर्मूला कौन सा है, ये है एम्पेरिकल फॉर्मूला। अब यहीं से अब आपको याद हो तो मॉलिक्यूलर मास अपॉन में एम्पेरिकल मास हम लोग करते थे और molecular mass upon empirical mass को सॉल्व करके हमें एन की वैल्यू यहाँ पे मिलती थी। तो मॉलिक्यूलर मास हमारे पास कितना है, 98 था, कितना था, सॉरी 86, 86 है बच्चों। और एम्पेरिकल मास निकाल लेंगे तो 12 इंटू में 10, हाँ अरे ये भी 86 ही आ गया, 86 ही आ गया। तो इसका मतलब है n की वैल्यू 1 आ गई। अब n की वैल्यू अगर 1 आ गई तो याद करो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी क्या हो जाएगा, तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी हमारे पास हो जाएगा जो हमारे पास एम्पेरिकल फॉर्मूला आया है, यानी कि C five H ten O. अगर यहाँ पे बात समझें बच्चों तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला यहाँ पे n की वैल्यू याद करो ना, 11th क्लास का कंसेप्ट है यार। अगर यहाँ पे n की वैल्यू 2 आई होती, मॉलिक्यूलर मास अपॉन में एम्पेरिकल मास करते और n की वैल्यू 2 आती, तो इस पूरे को 2 से मल्टीप्लाई कर देते और फॉर्मूला आ जाता C ten H twenty O two. लेकिन n की वैल्यू तो क्या बात है, 1 ही आ गई, तो C five H ten O आ गया। अभी हम उस मुकाम पे पहुंचे हैं जहां पे पहुंचने पे हमें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मिला है। अभी तक हर क्वेश्चन में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है वो गिवन होता था, यहाँ पे हमने मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पहले निकाला है। लेकिन मैं आपको दोबारा बता दूं, इसके बगैर भी काम हो सकता था। कैसे, आओ क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। ये जो कंपाउंड है ये टॉलेंस को रिड्यूस नहीं कर रहा है, इसका मतलब इसके पास एल्डिहाइड तो नहीं है, लेकिन ये हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ सोडियम के एडिशन कंपाउंड बना रहा है। इसका मतलब इसके पास कार्बोनाइल तो है। अल्टीमेटली कहने का मतलब है इसके पास कीटोन है। यार एल्डिहाइड नहीं है, कार्बोनाइल है, तो फिर कीटोन हुआ ना। आगे बढ़े अगर समझे तो क्या कह रहे हैं कि भाई अगर हम, अच्छा ये पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट भी दे रहा है, इसका मतलब है इसके पास अल्फा मिथाइल भी है। और क्या ही चाहिए यार आपको बताओ। और फिर लिखा हुआ है on vigorous oxidation it gives ethanoic acid and propanoic acid. Ethanoic acid दे रहा है, प्रोपेनोइक एसिड भी दे रहा है। इसका अल्टीमेटली मतलब ये हो गया कि जो हमारा कंपाउंड ए हो गया वो C H three C double bond O C H two C H two C H three, यानी कि 5 कार्बन का हमारे पास कौन हो गया, कीटोन। 5 कार्बन का कीटोन हो गया। कीटोन क्यों? क्योंकि ये टॉलेंस नहीं दे रहा है, लेकिन इसके पास कार्बोनाइल है बिकॉज एडिशन कंपाउंड दे रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसके बाद अल्फा मिथाइल होना चाहिए क्योंकि ये आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, जिसकी वजह से कीटोन के इधर सी एच थ्री होगा। अब अगर आप इसकी देखो ऑक्सीडेशन करते हो, वैसे तो शायद बोला नहीं गया है कि रिएक्शन इन्वॉल्व लिखो, तो आयोडोफॉर्म और टॉलेंस तो हम समझ ही गए हैं, लेकिन मैं आपको अगर ये वाली लास्ट वाली रिएक्शन दिखाऊं कि अगर मैं इसकी विगरस ऑक्सीडेशन कराता हूं, अगर मैं इसमें के एम एन ओ फोर देता हूं, याद करेंगे बच्चों, अगर हम एल्डिहाइड में विगरस ऑक्सीडेशन कराते हैं तो एक ही कार्बोक्सिलिक बनता है सेम नंबर ऑफ कार्बन का, लेकिन कीटोन में कराते हैं तो वो अपनी चेन को तोड़ देता है और दो कार्बोक्सिलिक बनाता है। एक वो बनाएगा यहाँ दो कार्बन का यहाँ से टूट जाएगा ना, और एक बनाएगा वो तीन कार्बन का, यानी एक बनाएगा वो इथेनोइक एसिड और एक बना देगा वो प्रोपेनोइक एसिड, और इस प्रकार से हमारा कंपाउंड ए हो जाएगा। नाम क्या है इसका? एक दो तीन चार पाँच पेंटेन टू ऑन। ठीक है जी, तो ये चार वर्ड प्रॉब्लम हमारे एनसीईआरटी के थे, लेकिन अब ये हमारा एक और वर्ड प्रॉब्लम आ रहा है एनसीईआरटी का, उसके बाद हम लोग चार पांच जो है वो हमारे बाहर के आएंगे। चलिए शुरू करें, क्वेश्चन को समझते हैं। एक एरोमेटिक कंपाउंड है ए, पहले ही बोल दिया उन्होंने कि ये एरोमेटिक है, हमें बोल दिया, लेकिन जब इसको हमने एमोनिया के साथ रिएक्ट करा और हीट किया तो इसने बी बनाया। ठीक है, कुछ भी हो सकता है, पता नहीं क्या है अभी तक। लेकिन अगर इस बी कंपाउंड को ब्रोमीन और KOH के साथ रिएक्ट कराया तो सी बना। अब बताओ आप, अमीन्स में एक इकलौती रिएक्शन जहां पे ब्रोमीन और KOH है वो है हॉफमैन ब्रोमाइड। इसका मतलब ये तो पक्का है कि जो बी है हमारे लिए वो एक अमाइड है। मैंने आपको थोड़ी देर पहले आपको बोला था कि जरूरी नहीं है एबीसी पहचानते वक्त आपको ए या सी ही पहले मिले, बी भी मिल सकता है। क्योंकि देखो अगर मैंने बी में ब्रोमीन और KOH डाला है, इसका साफ साफ मतलब ये है कि ये हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन और वो अमाइड की होती है। अच्छा, जब हमने इसकी हॉफमैन ब्रोमाइड कर दी तो हमें कंपाउंड मिला सी। अब आप सबको पता है सी जो है वो अमीन होता है, वो भी सी कौन सा अमीन होता है? प्राइमरी अमीन, जिसका फॉर्मूला क्या है? C six H seven N. इसका अल्टीमेटली मतलब है कि ये कंपाउंड कौन सा होगा? अगर सी सिक्स एच सेवन एन का फॉर्मूला फॉलो करना है तो इसके अलावा कोई और हो ही नहीं सकता। तो बच्चों इसके अलावा कोई और हो ही नहीं सकता, क्योंकि आपको एरोमेटिक भी होना है, वो तो इन्होंने पहली लाइन में ही बोल दिया। फॉर्मूला चेक कर लो पहली बात। दूसरी बात, अगर ये इस अमाइड से बना है, यानी अगर आपने हॉफमैन कराई है तो इसका मतलब है यहाँ पे अमाइड रहा होगा, बेंजेनामाइड, और फिर हॉफमैन करा के यहाँ से आपने सीओ का लॉस कराया होगा। हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन में सीओ का लॉस होता है, कन्वर्जन में भी बात की थी। इसका अल्टीमेटली मतलब ये है कि ए कौन हो गया बच्चों? कार्बोक्सिलिक एसिड। इसको मैं अभी रिएक्शन वाइज भी लिख देता हूं बच्चों। ए कौन हो गया हमारे पास? कार्बोक्सिलिक एसिड। कौन सा, कौन सा? बेंजोइक एसिड, ये बेंजेनामाइड और ये एनिलीन है। ठीक है, अब अगर इसको रिएक्शन वाइज लिखें तो कह रहे हैं एक कंपाउंड था हमारे पास ए, एक कंपाउंड था हमारे पास ए नाम का, जो कि कार्बोक्सिलिक होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हमने इसके अंदर क्या डाला, एक्वास एमोनिया, यानी कि NH3 डाला in the presence of H2O, याद करेंगे यहाँ से OH और यहाँ से H जाता है, H2O का लॉस होता है, और ऐसा करने पे यहाँ पे बन जाता है अमाइड। अब अगर यहाँ पे अमाइड बन जाएगा तो C double bond O N H two, ये हमारे पास बी कंपाउंड हो गया। अब हम अगर इसके अंदर हॉफमैन ब्रोमाइड कराएंगे, यानी B R two in the presence of K O H, यहाँ से कार्बोनाइल यानी सी डबल बॉन्ड ओ वाला हिस्सा निकल जाएगा और यहाँ पे बन जाएगा एन एच टू, जो कि हमारा सी कंपाउंड है। तो ये भी एक अच्छी वर्ड प्रॉब्लम कह सकते हो आप। ठीक है जी, चलिए, हो सकता है पांचों वर्ड प्रॉब्लम आपने पहले भी की हो, क्योंकि एनसीईआरटी की वर्ड प्रॉब्लम्स हैं। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं, चलिए और बात करते हैं यहाँ पे सिक्स्थ वर्ड प्रॉब्लम की। सिक्स्थ वर्ड प्रॉब्लम क्या कह रही है भाई, काफी बड़ी वर्ड प्रॉब्लम है, ध्यान से पढ़ेंगे। कह रहे हैं A B C are three non cyclic, यानी ये non cyclic functional isomers of a carbonyl compound. Carbonyl compound है, एल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन भी हो सकता है, जिसका फॉर्मूला है C four H eight O. Isomers A और सी पॉजिटिव आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहे हैं, यानी पॉजिटिव टॉलेंस टेस्ट दे रहे हैं, यानी कि ए और सी एल्डिहाइड हैं, यानी कि ए और सी एल्डिहाइड्स हैं, क्योंकि ये पॉजिटिव आइडोफॉर्म दे रहे हैं। Whereas B is not giving positive Tollens test, sorry मैं बार बार आइडोफॉर्म बोल रहा हूँ, टॉलेंस, ये टॉलेंस टेस्ट दे रहे हैं, इसका मतलब है इनके पास एल्डिहाइड है, लेकिन जो बी है वो टॉलेंस नहीं दे रहा है, इसका मतलब उसके पास एल्डिहाइड नहीं है, लेकिन वो क्या दे रहा है, आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है। बी जो है वो एल्डिहाइड तो नहीं है क्योंकि वो टॉलेंस नहीं दे रहा है, लेकिन इसके पास अल्फा मिथाइल होगा क्योंकि ये आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है। इसके बाद कह रहे हैं आइसोमर्स ए और बी की जब रिडक्शन हम लोग कर रहे हैं, रिडक्शन याद करो जिंक एच सी एल, ये कौन से रिएक्शन है, क्लेमेंसन रिडक्शन, तो आपको सेम प्रोडक्ट मिल रहा है डी, और क्लेमेंसन रिडक्शन से हमें क्या मिलता है, एल्केन, तो सेम एल्केन यहाँ पे हमें मिल रहा है डी। इसका मतलब है बच्चों कि ए और सी की जब हम ए और बी की जब हम रिडक्शन कर रहे हैं तो हमें सेम प्रोडक्ट मिल रहा है डी, यानी भले वो एल्डिहाइड और कीटोन हो लेकिन उनके रिडक्शन सेम प्रोडक्ट मिल रहा है। आओ समझते हैं कौन है वो। और इसके बाद आपको स्ट्रक्चर ऑफ एबीसी बताना है एंड डी बताना है, और out of ABC isomer which one is least reactive towards addition, वो तो बात की बात है। सबसे पहले पार्ट में अगर मेरे पास टोटल फॉर्मूले चार कार्बन के हैं तो देखो ए और सी को एल्डिहाइड होना है, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, मैं ऐसे दो एल्डिहाइड बना सकता हूं, ठीक है। लेकिन ध्यान दें ए और बी की रिडक्शन से सेम बन रहा है, इसका मतलब है ये ए है एल्डिहाइड, मैं बताता हूं ए हमने इसको क्यों चुना, और ये हमारे पास बी एल्डिहाइड है। अब इसको हमने बी क्यों चुना, इसको हमने ए क्यों चुना, पहले बात दोनों एल्डिहाइड है और दोनों के दोनों का फॉर्मूला सेम है। इसके बाद जो सी कंपाउंड है उसको पहली बात तो एक कीटोन होना होगा और वो अल्फा मिथाइल वाला कीटोन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, अल्फा मिथाइल होना चाहिए उसके पास। तो ये हमारे पास सी हो गया। अब आप ए और सी की दोनों की अगर क्लेमेंसन रिडक्शन करा दो, ए और सी एल्डिहाइड थे, सॉरी सॉरी ये हमारे पास सी होगा, माय मिस्टेक, और ये हमारे पास बी होगा।
है ना। अब अगर आप ए की रिडक्शन कराते हो और अगर आप बी की भी रिडक्शन कराते हो, जो कि क्लेमेंसन रिडक्शन है, जिंक डाल रहे हो in the presence of HCl, तो क्या मिलेगा आपको? यहां से रिडक्शन होगी तो भी चार कार्बन, और यहां से रिडक्शन होगी तो भी चार कार्बन का एल्केन। तो एज अ रिजल्ट ये सेम एल्केन आपको डी मिल रहा है, इसका मतलब है ये हमने सही पहचाना है। लेकिन अगर मैं उसकी रिडक्शन कराऊंगा तो हमें ब्रांच्ड एल्केन मिलेगा जो कीटोन से फिर मैच नहीं होगा, तो इसका मतलब ए और बी ये है, सी कंपाउंड हमारे पास ये आ जाएगा। इसके बाद अगला पार्ट पूछा था कि ए, बी और सी में से सबसे आसानी से एडिशन ऑफ न्यूक्लियोफाइल कौन कराएगा, तो आंसर है एडिशन ऑफ न्यूक्लियोफाइल जो है वो स्टेरिक हिंड्रेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। जितनी स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा उतनी एडिशन कम हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सबसे कम भीड़ भाड़ है, बोलो, और यहाँ पे भीड़ भाड़ सबसे ज़्यादा है, ठीक है जी। तो यहाँ पे भीड़ भाड़ यानी कि स्टेरिक हिंड्रेंस सबसे ज़्यादा है और यहाँ पे सबसे कम है। तो बताओ कार्बोकैटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल कहाँ पे बनेगा बच्चों? एडिशन ऑफ HCN डालना है, KCN डालना है, HCN। अगर मैं एडिशन ऑफ HCN करता हूँ तो जितना भीड़ भाड़ स्टेरिक हिंड्रेंस के साथ एडिशन जो है, देखो अगर मुझे सब्सटीट्यूशन कराना होता तो मैं स्टेरिक हिंड्रेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बात करता, लेकिन एडिशन जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो सबसे फास्ट दिस वाला कंपाउंड यानी ए वाला कंपाउंड करेगा स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है जी। चलिए सेवेंथ, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C five H ten O. ये टॉलेंस को रिड्यूस नहीं कर रहा, लेकिन अगेन ये हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ एडिशन कंपाउंड बनाता है और विगरस ऑक्सीडेशन करने पे ये इथेनोइक और प्रोपेनोइक देता है। आपको बताना है ये कंपाउंड कौन है और केमिकल रिएक्शन बतानी है। तो ये क्वेश्चन तो हमने सेम कर लिया। अच्छा, दो साल में आ गया होगा, दो बार आ गया होगा। तो ये सी फाइव एच टेन ओ है, ये अभी हमने पीछे तो किया था क्वेश्चन, कहाँ गया सी फाइव एच टेन ओ? ये देखो, ये देखो, ये वाला क्वेश्चन है। देखो हम दोनों में फर्क क्या है। इस वाले क्वेश्चन में हमने पहले क्या किया, C five H ten O formula निकाला, उसके बाद देखो ऑक्सीडेशन करने पे इथेनोइक और प्रोपेनोइक बना। लेकिन इस वाले क्वेश्चन में हमें सीधा आप कह सकते हो कि जो ये वाला क्वेश्चन है वो एक्चुअली में आपको सीधा फॉर्मूला दे रहा है और ये एग्जाम में आया हुआ है। वो वाला क्वेश्चन एनसीईआरटी का था, ये एग्जाम में आया हुआ है। अब आप समझो कि ऐसा भी होता है कभी कभार कि एनसीईआरटी के सवाल को थोड़ा बहुत मैन्युपुलेट करके वहां पे बदल के रख दिया जाता है। जैसे यहाँ पे हमें वो परसेंटेजेस नहीं दिए और आपको और आसान कर दिया और सीधा ही फॉर्मूला C5H10। बाकी आप चेक करें पूरा क्वेश्चन सेम है। देखो टॉलेंस को रिड्यूस नहीं कर रहा है, एडिशन दे रहा है और विगरस ऑक्सीडेशन पे इथेनोइक एसिड और प्रोपेनोइक दे रहा है। उसने भी तो ये किया था, देखो क्या किया था उसने, कहा था टॉलेंस एडिशन दे रहा है, आइडोफॉर्म दे रहा है और इथेनोइक और प्रोपेनोइक दे रहा है, तो सेम कंपाउंड वाला क्वेश्चन ही हो गया। ठीक है, हो जाएगा मेरे हिसाब से। चलिए इसके बाद एट्थ पे आते हैं। एक एरोमेटिक कंपाउंड है ए, जिसको हमने एक्वास एमोनिया के साथ रिएक्ट किया, हीट किया, तो कंपाउंड बना B which on heating with Br2N। अब देखो ये भी सेम क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे फॉर्मूला अलग है, ठीक है ना। इस वाले क्वेश्चन में हमारे पास फॉर्मूला क्या दिया हुआ था, फॉर्मूला दिया हुआ था कहाँ गया, हाँ इस वाले क्वेश्चन में फॉर्मूला था C6H7N और बोल रखा था कि एक एरोमेटिक कंपाउंड है। लेकिन यहां वाले क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में हमारे पास एक, अच्छा ये एरोमेटिक कंपाउंड नहीं होगा, यहाँ पे जो ये कंपाउंड है बस ये कंपाउंड होगा, तो अ कंपाउंड इसको ठीक कर लेंगे। एरोमेटिक कैसे हो सकता है, बेंजीन का फॉर्मूला तो है नहीं ना। तो एक कंपाउंड है आपके पास, उस कंपाउंड का फॉर्मूला है C5H9 KOH के साथ। यानी अगेन ये क्वेश्चन अगर हम देखें तो हमारे पास A, B और C में C हमें दे रखा है अमीन, और B हमारे पास कैसे बना, हमने B के अंदर Br2 और KOH डाला तो ये बना। इसका मतलब B कौन हो गया हमारे लिए, अमाइड, और A कौन हो गया। अब अमाइड कैसे बनता है, आंसर है NH3 डाल के, इसका मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड से, और वो भी एक कार्बन ज्यादा। तो इसका मतलब A हमारे पास, अगर हमारे पास C है CH3NH2, तो फिर B क्या रहा होगा, CH3 C double bond O NH2, और इसको किस कार्बोक्सिलिक से बनाया होगा, CH3COOH। इसके अंदर देखो अगर मैं NH3 एक्वास डाल दूं तो ये बन जाएगा, और फिर इसकी हॉफमैन करा दूं Br2KOH, तो यहां से कार्बोनाइल उड़ जाएगा और CH3NH2 बन जाएगा। डन है। चलिए अच्छा, मतलब वही सवाल है सेम यार, देखो आने तो वही हैं, बस थोड़ी बहुत भाषा बदल जाएगी, थोड़ा बहुत चीज़ें इधर उधर हो जाएंगी, होना सब कुछ सेम ही है बाकी। चलिए ये आखिरी सवाल जो कि बहुत अच्छा सवाल है, एक मिनट इसको देखें और कोशिश करें कि आप इसे मन में सॉल्व करें। एक बार पढ़ें इस क्वेश्चन को जल्दी से और एक प्लान बना लें।
ठीक है, मेरे हिसाब से अगर आपने पढ़ा है तो वीडियो को पॉज करके इसको सॉल्व करता हूँ कि आखिरी सवाल है बच्चों, और फिर आप और मैं अपना आंसर मैच करेंगे, है ना, क्योंकि बेटा पेपर बहुत करीब आ रहे हैं तो बेहतर रहेगा आप इसे अपने लेवल पे सॉल्व करें और फिर वीडियो को पॉज करते हैं यहीं पे ही, और फिर हम चेक करते हैं कि आपने और मैंने सही किया है कि नहीं किया है। हाँ चलिए, तो I hope हो गया होगा बच्चों। आओ एक बार देखते हैं इसको कि क्या क्या दिमाग लगाया है आपने बच्चों। बहुत ही आसान सा सवाल है। कह रहे हैं एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है ए जिसकी एक पर्टिकुलर स्मेल है। अब ओडोर तो किसी की भी हो सकती है, ओडोर तो हमारे पास एल्डिहाइड की भी होती है, ओडोर तो हमारे पास एस्टर्स की भी होती है, किसी की भी हो सकती है। लेकिन कह रहे हैं कि ऑन ट्रीटमेंट विद NaOH इसने दो कंपाउंड बनाए बी और सी। अगेन अभी तक भी कुछ क्लियर नहीं हुआ है। Compound B has the molecular formula, compound B का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है सी सेवन एच एट ओ, जिसकी अगर हम ऑक्सीडेशन कर दें तो वापस से ए मिल जाएगा। इसका मतलब यह है कि ये कंपाउंड एस्टर तो नहीं है, क्योंकि एस्टर कैसे हो सकता है, एस्टर अगर होता तो कंपाउंड बी वापस कैसे मिलता। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये हमारे पास जो कंपाउंड ए है NaOH के साथ अगर दो कंपाउंड बना रहा है और अगर ये एस्टर नहीं है तो फिर एक ही ऑप्शन है कि ये बेंजल्डिहाइड है, यानी कि कैनिजारो रिएक्शन कर रहे हैं। आओ मैं समझाता हूं कैसे। देखो, अगर मैं कंपाउंड ए लेता हूं, कंपाउंड ए लेता हूं और वो कंपाउंड ए लेता हूं बेंजल्डिहाइड, क्योंकि कैनिजारो करानी है मुझे, और मैं इसके अंदर अगर NaOH डाल देता हूं तो याद करेंगे मेरे को दो कंपाउंड मिलते हैं कैनिजारो पे, एक मिलता है सोडियम सॉल्ट और एक मिलता है मुझे एल्कोहल। अब अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पे वो ये बोल रहे थे कि on oxidation with CrO3 gives back compound A, compound C is the sodium salt of the acid, तो compound C is the sodium salt of the acid when heated with soda lime, ये तो बात बात की बात है। और ये हमारे पास B हो गया जिसका फॉर्मूला उन्होंने क्या बोला था सी सेवन एच एट ओ, तो चेक करो इसका फॉर्मूला सी सेवन एच एट ओ ही मिलेगा आपको, पहली बात। दूसरी बात, ये हमारे पास कंपाउंड हमारा कौन सा हो गया ए। अब जो जो बातें वहां पे लागू होती हैं, कह रहे हैं अगर हम कंपाउंड बी की, अगर हम कंपाउंड बी की वापस से ऑक्सीडेशन करा देते हैं सी एच टू ओ एच करके, सी आर ओ थ्री डाल के, तो ये वापस से हमें क्या दे देता है, अब अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करा रहे हैं तो एल्डिहाइड मिलेगा ना, तो वापस से हमें ए मिल जाएगा, बिल्कुल सही है। और इसके बाद वो ये भी कह रहे थे कि अगर हम इसके अंदर सोडा लाइम यानी कि डीकार्बोक्साइलेशन कराते हैं, अगर हम इसके अंदर सोडा लाइम यानी कि डीकार्बोक्साइलेशन कराते हैं तो हमें एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन डी मिलेगा। अब अगर मैं इस कंपाउंड की कैल्शियम ऑक्साइड डाल के डीकार्बोक्सिलेशन कराता हूं तो यहां से ये पूरा का पूरा कंपाउंड क्या कर जाएगा, डीकार्बोक्सिलेशन कर जाएगा, यानी कि सी ओ ओ माइनस यहां से हट जाएगा, एन ए प्लस भी हट जाएगा और हमें एक हाइड्रो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन यानी कि डी नाम का कंपाउंड यानी कि बेंजीन मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा, काफ़ी प्यारा सवाल है बच्चों। तो वर्ड प्रॉब्लम करने के लिए आपको बेसिक सारी रिएक्शंस बस आनी चाहिए और आपको खासकर वर्ड प्रॉब्लम में मेन मेन, अब आप देखो इन दोनों चैप्टर्स में main main reaction Tollens, Fehling's, iodoform, Cannizzaro, ये रिएक्शन सबसे ज़्यादा लग रही हैं। तो इन रिएक्शन के ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये हमारे पास बच्चों वर्ड प्रॉब्लम हुई जहाँ पे हम लोगों ने बात की कि कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसी लेवल के आते हैं। इसी पहले तो पाँच नंबर का क्वेश्चन आता था और ए बी सी डी ऐसे ई एफ करके A B C D E F करके आपको आइडेंटिफाई करने होते थे, लेकिन अब ये क्वेश्चन तीन नंबर का आएगा तो हो सकता है ए बी सी आइडेंटिफाई करने हो, हो सकता है कोई एक ही कंपाउंड आइडेंटिफाई करना हो और बाकी रिएक्शन लिखनी हो, लेकिन रहेगा आपके पास जो लेवल है वो यही रहेगा। ठीक है जी। तो अगले लेक्चर में हम लोग टेस्ट एंड डिस्टिंग्विश के साथ मिलेंगे। मेरी सलाह है कि सारे क्वेश्चन को आप अपने लेवल पे दोबारा, पीपीटी होगी कहीं या क्वेश्चन आपके पास हैं, आप इन्हें दोबारा से सॉल्व करें, क्योंकि इनमें से भी एक वर्ड प्रॉब्लम सीधा सीधा आ सकता है। सोचो अगर आ गया और आपने वहाँ नहीं सॉल्व किया कितना बुरा लगेगा, क्योंकि एक वर्ड प्रॉब्लम तो आना ही है। ठीक है जी। तो मिलते हैं अगले लेक्चर के साथ। दोबारा बता दूँ, तीन तारीख से हम लोग लाइव जाना शुरू हो जाएंगे इस चैनल पे और लाइव हम लोग क्लासेस वहाँ पे लेना शुरू कर देंगे। तो मिलते हैं बच्चों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय, थैंक यू।